हेलो दोस्तों, Stock Ki advice यूट्यूब चैनल के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में बात करेंगे IDFC First Bank की, साथ ही साथ बात करेंगे इसमें आपको कौन सी पोजीशन बनानी चाहिए, लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म, साथ ही साथ क्या होना चाहिए एंट्री लेवल और साठ रुपए के टारगेट आपको इसमें कैसे मिल सकते हैं, सब बातें करेंगे, लेकिन उसके लिए आप वीडियो पूरा जरूर देखिए। सबसे पहले हम देख लेते हैं फ्राइडे के दिन शेयर में क्या हुआ। तो अपनी प्रीवियस क्लोजिंग जो कि पैंतालीस रुपये पच्चीस पैसे की थी, उसके मुकाबले शेयर ओपन होता है पैंतालीस रुपये बीस पैसे के लेवल पे। हालांकि इसके बाद शेयर में आती है तेजी और पैंतालीस रुपये पचहत्तर पैसे का हाई बनाने के बाद शेयर फिर से गिरता है और चवालीस रुपये पचासी पैसे का लो बनाने के बाद क्लोजिंग के टाइम पे थोड़ा सा बढ़ के यानी कि पैंतालीस रुपये पंद्रह पैसे के आसपास शेयर क्लोज होता है। अपनी प्रीवियस क्लोजिंग के मुकाबले शेयर में zero point two two percent के आसपास की गिरावट रहती है। अब हम बात करेंगे पाँच दिन की, तो पाँच दिन में शेयर लगभग चार परसेंट के आसपास के पॉजिटिव रिटर्न दे चुका है। अगर हम बात करें एक महीने की, तो शेयर ने साढ़े पैंतीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए हैं। छः महीने की अगर बात करेंगे तो आधा परसेंट के शेयर नेगेटिव रिटर्न दे चुका है। ईयर टू डेट की अगर मैं बात करूंगा तो नौ परसेंट के नेगेटिव रिटर्न दिए हैं शेयर ने। एक साल की अगर बात करेंगे तो लगभग आधा परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए हैं। अगर मैं बात करूंगा पाँच साल की, तो पाँच साल में शेयर ने उन्नीस परसेंट के नेगेटिव रिटर्न दिए हैं। तो लॉन्ग टर्म में शेयर काफ़ी वोलेटाइल रहा है, इसलिए आपको इसमें लॉन्ग टर्म में कोई भी पोजीशन नहीं बनानी चाहिए। हालांकि शॉर्ट टर्म के लिए मैं आपको कुछ लेवल्स बता देता हूं, लेकिन आप उसमें स्टॉप लॉस को स्ट्रिक्टली फॉलो करना। तो हमारा जो पहला रेजिस्टेंस है वो है फोर्टी सेवन रुपीज़ का। अगर शेयर इस लेवल को तोड़ता है फिर आपको इसमें फिफ्टी थ्री रुपीज़ तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। अगले रेजिस्टेंस की बात करें तो फिफ्टी थ्री रुपीज़ के लेवल पे है। अगर शेयर इस लेवल को तोड़ता है फिर आपको फिफ्टी सिक्स रुपीज़ तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। अगर इसने फिफ्टी सिक्स का भी लेवल तोड़ा फिर आपको ये साठ रुपये तक के भी टारगेट दिखा सकता है। अब हम बात करेंगे सपोर्ट की। पहला सपोर्ट है फोर्टी थ्री रुपीज़ के लेवल पे। अगर शेयर इस लेवल को तोड़ता है फिर आपको चालीस रुपये तक के लेवल दिखा सकता है, और अगर चालीस रुपये का भी लेवल टूटा फिर आपको ये थर्टी सेवन का लेवल दिखा देगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।